हेलो दोस्तों नमस्कार। आज हम लेके आए संविधान का नेक्स्ट पार्ट और जिसका नाम है मूल कर्तव्य। कल हमने आपको नीति निर्देशक तत्वों के बारे में बताया था जो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और मूल अधिकार की क्या रहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर और कमेंट ज़रूर क्या करें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक किया करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें, ठीक है। और हम लोग आज स्टार्ट करते हैं मूल कर्तव्य। सबसे पहले आता है जो मूल कर्तव्य है ना, फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो हैं वो पहले संविधान में नहीं थी। आरंभ के जो संविधान जब था उस टाइम पे जब बना था तो उस टाइम पे ये मूल कर्तव्य नहीं थे, इनका बाद में उल्लेख किया गया है, ठीक है। मूल कर्तव्य जो है ना वो स्वर्ण समिति द्वारा जोड़े गए हैं। किसके द्वारा जोड़े गए हैं? स्वर्ण समिति की सिफारिश पे जोड़े गए हैं। और इनको जोड़ने के लिए जो संशोधन हुआ था वो बयालीसवां संशोधन था, उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, उसके तहत इसको जोड़ा गया था, ध्यान रखना, ठीक है। बयालीस में संविधान संशोधन के द्वारा इनको कहाँ रखा गया होता है पूछा जाएगा, तो भाग चार का में रखा गया, भाग चार के का में रखा गया, अनुच्छेद इक्यावन का में रखा गया उसको, ठीक है। और पहले सबसे पहले जब जोड़े गए थे तो इसे दस मौलिक अधिकार थे। कितने थे? दस मौलिक कर्तव्य थे, ठीक है। और वर्तमान में इक्यावन का के अंतर्गत मौलिक अधिकारों की संख्या जो हो गई है वो ग्यारह हो गई है। कितनी हो गई है? ग्यारह। ग्यारहवां मूल अधिकार जो जोड़ा गया है वो अनुच्छेद का के टा में जोड़ा गया है। इसमें का के टा के टा में अनुच्छेद छियालीस एट्टी सिक्सवां संविधान संशोधन था जो दो हज़ार दो में हुआ है। तो अब पूछेगा कि अंतिम ग्यारहवां जब जोड़ा गया था तो कब जोड़ा गया था, तो आपको एट्टी सिक्स में संविधान संशोधन दो हज़ार दो में जोड़ा गया था, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है। और जो आपका आ, मूल कर्तव्य जिसमें है वो सोवियत संघ जो है वो विश्व का पहला ऐसा था जिसके संविधान में मूल जो कर्तव्य थे वो स्पष्ट रूप से उल्लेखित हैं। कौन? सोवियत संघ, ठीक है, ध्यान रखना। सोवियत संघ में क्या है, उल्लेखित है, ये ध्यान रखना, ठीक है। देखिए इसके बाद जापान है। हमारे एशिया में अगर हम बात करें तो जापान जो है पहले स्थान पर रहता है, ठीक है, मूल कर्तव्य में। पूछे एशिया में नंबर वन पे कौन है, मूल कर्तव्य जिनके जोड़े गए तो वो जापान है। दूसरे नंबर पे कौन है तो वो भारत आता है। कौन आता है? भारत, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। पूछा जाता है देखो किस किस देश के संवैधानिक प्रावधानों से प्रभावित होकर होकर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया। तो अभी हम बता चुके हैं कि पूर्व सोवियत संघ, कौन? पूर्व सोवियत संघ को देखकर प्रभावित होकर उसको जोड़ा गया है। संविधान, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक कर्तव्य उल्लेखित हैं बता चुके हैं हम। भाग चार ए लिखें या का लिखें, है ना, तो, तो आप ध्यान रखना है। स्वर्ण समिति में संविधान में आठ मूल कर्तव्यों को जोड़े जाने का सुझाव दिया गया था, लेकिन बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा दस मूल कर्तव्य जोड़े गए थे, ये हम आपको बता चुके हैं, ठीक है, ध्यान रखना। किसकी सिफारिश पर? स्वर्ण समिति की सिफारिश पर, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट रहता है आपका। नेक्स्ट बात करते हैं, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य किस समिति के अनुशासन शामिल किए गए हैं? तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति उन्नीस सौ छिहत्तर में जो गठित हुई थी उसकी सिफारिश पर क्या करे गए हैं, जोड़े गए हैं। भारतीय संविधान में ग्यारह मूल कर्तव्य को किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया है? मैं अभी आपको स्टार्टिंग में बता चुका हूँ, एट्टी सिक्स में संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार के द्वारा क्या चला गया, जोड़ा गया है। मूल कर्तव्य को मुख्यतः किन दो भागों में रखा गया है? तो नैतिक कर्तव्य और नागरिक कर्तव्य, दो भागों में रखा गया मौलिक कर्तव्य को किसमें? नैतिक कर्तव्य और नागरिक कर्तव्य। नैतिक मतलब समाज संबंधित होते हैं, नागरिक जो आपका अधिकार होता है कि आप अपने देश के लिए क्या कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करें, मूल कर्तव्य के अंतर्गत स्वतंत्रता संग्राम के उच्च आदर्शों का सम्मान कौन सा कर्तव्य माना गया है? तो आपको नैतिक कर्तव्य मैंने बताया था, जो उच्च आदर्श होते हैं उनका आप सम्मान करो, स्वतंत्रता से संबंधित सम्मान करो, तो वो सब किसमें है? नैतिक कर्तव्य में है, मोरल ड्यूटीज बोलते हैं इसको, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, प्राकृतिक बात, पर्यावरण एवं जीव वन्य जीव संरक्षण भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्यों में से एक है। चाहे प्रकृति जो पर्यावरण है वो हो, चाहे आपका वन्य जीव संरक्षण हो, ये दोनों क्या किसमें रखे गए हैं? मूल कर्तव्य में रखेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, ध्यान रखना। राष्ट्रीय महत्व के स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना मौलिक कर्तव्य नहीं है, बल्कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं, ये ध्यान रखना। अगर आप राष्ट्रीय महत्व के स्थानों को और स्मारकों को क्या करते हो, रक्षा करते हो, तो वो कैसे होते हैं? वो मूल कर्तव्य नहीं है, वो क्या है? नीति निर्देशक तत्व है। वो क्या है? नीति निर्देशक तत्व। लेकिन प्राकृतिक रक्षा करना और वन्यों जो जीव जंतु होते हैं उनकी रक्षा करना, ये आपके क्या मूल कर्तव्य हैं, ठीक है, ध्यान रखना। महिलाओं के सम्मान के लिए कुप्रथाओं का त्याग करना प्रत्येक भारतीय नागरिक का कर्तव्य है। ये किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद इक्यावन का के भाग पाँच में अनुच्छेद है। किसमें? पा, पाँच भाग में क्या है, इसे उल्लिखित है, ठीक है, ध्यान रखना। अभी आपको अनुच्छेद इक्यावन बता देंगे पूरा डिटेल से, पहले इस चीज़ को पढ़ लेते हैं। मूल कर्तव्य किन पर लागू होते हैं? तो केवल नागरिकों पर होते हैं। किस पर होंगे? नागरिक, जो भारत के नागरिक हैं उन्हीं पर क्या होते हैं, ये लागू होते हैं, ध्यान रखना। नेक्स्ट बात करते हैं, नागरिकों के लिए ग्यारह मूल कर्तव्य कौन से हैं, ये हम लोग पढ़ लेते हैं। मूल कौन से हैं? ग्यारह मूल कर्तव्य। पहला, संविधान का पालन करें और उसके आदर्श संस्थानों, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें, ये आपका पहला मौलिक कर्तव्य है। स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय से सजाएँ रखें और उनका पालन करें, ये आपका दूसरा कर्तव्य है। तीसरा, भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें, ठीक है, उसे क्या रखें, संरक्षित रखें, तो ये आपका तीसरा कर्तव्य है। देश की रक्षा करें और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करें। जब भी आपको जरूरत पड़े राष्ट्र की, तब आप उसे क्या हो, प्रेरित हो और उसकी क्या करो, आप रक्षा करो, ये आपका चौथा कर्तव्य है। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट रहते हैं, इनमें से कभी कभी पूछ लेते हैं। आपको यही नहीं पता होता है कि मोरल ड्यूटी होती कौन सी है, मूल कर्तव्य होते कौन से हैं, तो आप क्या सही करेंगे उसे, सही है। भारत के सभी लोगों में समानता, समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करें, जो धर्म, भाषा और प्रदेश या वर्ग आधारित सभी भेदभावों से परे हो, ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हों। ठीक है, तो ये भी आपका क्या पहुंचा पांचवा क्या है आपका कर्तव्य है। हमारी सामाजिक संस्कृति की गौ गौरव वंश गौरवशाली परंपरा का महत्व समझें और उसका प्रशिक्षण करें। ठीक है, संस्कृति जो हमारा कल्चर है उसको क्या करें, समझें और उसको क्या करें, आगे बढ़ाएं। ठीक है, और उसकी क्या करें, रक्षा करें। ठीक है, ये आपका छठा है। सातवीं बात करते हैं, बहुत ध्यान रखना इन चीज़ों का। प्राकृतिक पर्यावरण जिनके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्यजीव सम्मिलित हैं की रक्षा करें और उसका संवर्धन करें और प्राणी मात्र के प्रति दया भावना रखें। तो जो वन है, झील है, नदी है, वन्यजीव है, इन सब की क्या करें आप, रक्षा करें। ये सातवां आपका क्या है, मौलिक कर्तव्य है या मूल कर्तव्य है। ठीक है, आठवीं की बात करें, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से मानवता, ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास रखें। दृष्टिकोण रखें, मानवता का रखें, ज्ञानार्जन रखें और सुधार की भावना रखें। ये आपका कौन सा है, आठवां है। सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें, और क्या रहें, हिंसा से दूर रहें, ये नमा है। व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ें, सतत प्रयास करें जिससे राष्ट्र निरंतर बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को प्राप्त करे। ये आपका दसवां है। और लास्ट में जोड़ा गया था छः वर्ष की आयु से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के माता पिता और संरक्षक को भी उन्हें शिक्षा के अवसर प्रदान करें। इस कर्तव्य को संविधान के 86 संविधान अधिनियम 2000 धारा चार द्वारा जोड़ा गया है। ये आपका ग्यारहवां सबसे लास्ट में जोड़ा था, जो इम्पोर्टेंट रहता है। इसी के द्वारा सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत हुई है कि प्रत्येक बच्चा छः वर्ष से चौदह वर्ष का क्या करेगा, निःशुल्क शिक्षा को धारण करेगा या पढ़ेगा। और सभी माँ बाप की क्या होती है, जिम्मेदारी होती है कि प्रत्येक छः वर्ष के बच्चों को अपने क्या करें, स्कूल को भेजें। किसी भी व्यक्ति को राष्ट्रगान गाने के लिए बाध्य किया जा सकता है। सर्वोच्च न्यायालय ने इस मामले में ऐसा कहा है। तो विजय इनोमिल बनाम केरल, ये केस पड़ा था उससे संबंधित। तो आप ध्यान रखना कि राष्ट्रगान गाने के लिए किसी भी व्यक्ति को क्या कर सकता है, बाध्य किया जा सकता है। ये किसने कहा है, तो आप कहेंगे उच्च न्यायालय ने कहा है। ठीक है, ये ध्यान रखना, राष्ट्रगान किसी से भी गवा सकते हैं, ऐसा नहीं हो सकता कि वो राष्ट्रगान ना गाए। अगली बात कर लेते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पी एन भगवती 1985-6 को जनहित याचिका के जनक फादर ऑफ पीएल कहा जाता है। जो आप पीआईएल जो दाखिल करते हैं उसके जनक कौन माने जाते हैं, तो आप किन्हें बता देंगे जनक, ठीक है, तो पी एन भगवती, क्या रखा। तो सर्वोच्च न्यायालय के PIL, father of PIL, जो पीआईएल जनहित याचिका जारी की जाती है या डाली जाती है, पीआईएल सभी समझते होंगे। अगर उसके जनक पूछता है कि कौन माने गए हैं, तो पी एन भगवती माने गए हैं। कौन माने गए, पी एन भगवती। ठीक है, तो यहाँ तक आप चीज़ों को ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगर हम लोग बात कर लें कि इक्यावन, एक आपको थोड़ा सा जानकारी देते हैं कि अनुच्छेद इक्यावन का के अनुसार भारत के प्रत्येक नागरिकों का कर्तव्य क्या है, तो हम बता चुके हैं। तो देखिए, पहला, संविधान का पालन करेंगे और उसके आदर्श संस्थानों और राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगानों का क्या करेंगे, आदर करेंगे। इन सब का क्या करेंगे, आदर करेंगे। दूसरी बात करते हैं, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन के प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों के हृदय में संयोजन रखेंगे और उनका क्या करेंगे, पालन करेंगे। ठीक है, देश की रक्षा करेंगे और आह्वान करेंगे कि राष्ट्र की सेवा करें। अगला है कि भारत के सभी लोगों को क्या रखेंगे, भाईचारा रखेंगे, है ना, और जो स्त्रियों से संबंधित प्रथाएं हैं, कुप्रथाएं हैं, उनको क्या करेंगे, दूर करेंगे आप। अगली करते हैं, सामाजिक संस्कृति और गौरवशाली परंपरा का क्या करेंगे, आगे बढ़ाएंगे। हमारी सामाजिक संस्कृति को क्या करेंगे, आगे बढ़ाएंगे। प्राकृतिक पर्यावरण जिनके अंतर्गत वन, झील, नदी और रक्षा करेंगे और उनका संवर्धन करेंगे और उनकी मात्रा को क्या करेंगे, बढ़ाएंगे, है ना। और आठवां है वैज्ञानिक दृष्टि से क्या होगा, मानवता और ज्ञान का बताएंगे, हम बता चुके हैं ये आपको। और ग्यारहवां आपका क्या था कि छः से चौदह बच्चों को क्या करेंगे, निःशुल्क सुरक्षा के लिए क्या जो उसके अभिभावक हैं वो भी क्या करेंगे, प्रेरित करेंगे। ठीक है, तो यहाँ तक आपको हमारी बात समझ में आ गई होगी। तो हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, ठीक है, कमेंट करके जरूर बताएं कि हमें आपको वीडियो कैसा लगा। ठीक है, और आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये आपका एसआई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और एसआई के जितने भी एग्जाम होते हैं यूपी में उन सभी के लिए क्या रहेगा, बहुत ज़्यादा।